So what is wrong with that? I don't understand your objection. I mean, what are you trying to prove here?
What, what does he expect from the USA and from the European Union?
The fact that Indian democracy is under threat is a, is that a hidden secret? Is that a top secret? Is that rocket science?
क्या? क्या?
I'm asking you a counter question.
What? What is the question?
Is the fact that Indian democracy is undone is rocket science, you think? ये कोई स्टेट सीक्रेट है कि भारत का लोकतंत्र रोज छीड़ छीड़ किया जा रहा है,
ये आपका स्टेटमेंट है। नहीं, मेरे से आप अगर ये पूछ रहे हैं कि भारत में डेमोक्रेसी खत्म हो गई है तो मैं बिल्कुल सहमत नहीं हूं आपसे।
ये कोई रॉकेट साइंस है क्या?
अरे मैम, आप सवाल पर क्यों नहीं आ रही हैं? सवाल यह है, rahul gandhi ने कहा कि अमेरिका और यूरोप क्या कर रहे हैं इस पर।
क्या हो गया? आप मुझसे सहमत ना रहिए।
उन्होंने कहा अमेरिका और यूरोप क्या कर रहे हैं, वो क्यों खामोश हैं?
नहीं नहीं Saurabh Sharma, आपके सहमति से मुझे फर्क नहीं पड़ता ना।
और फिर वो कहते हैं इसके पीछे पैसा है, ट्रेड है।
Saurabh Sharma, हाँ, Saurabh Sharma मुझे बोलने दीजिए, अब आपके शो पर गेस्ट हूं मैं।
बोलिए supriya shrinate, बोलो, बोलिए supriya shrinate.
मेरा पूरा नाम लेने से आप मेरा तिरस्कार नहीं कर देंगे। सुनिए मेरी बात, आप मुझसे असहमत होइए, उससे मुझसे दो टूक फर्क नहीं पड़ता है।
जैसे आपने कोशिश की मैंने भी की, बोलिए।
मुझे क्या फर्क पड़ता है आपकी सहमति या असहमति से?
क्या आपने सवाल पूछा, मैंने जवाब दिया मैडम, इतना ही बात है।
आप सरकार की बात करना चाहते हैं करिए, मैं अपनी बात करूंगी।
आप सवाल का जवाब तो देंगी। मैं छह बार पूछ चुका हूं, उन्होंने ये क्यों कहा कि अमेरिका और यूरोप के देश क्या कर रहे हैं इस पर, आप उसका एक सीधा उत्तर नहीं दे रही हैं, दर्शक देख रहे हैं।
नहीं, तो मैंने आपसे सवाल नहीं पूछा, मैंने कहा, मैंने तो ये कहा, मैंने प्लीज बदतमीजी मत करिए मुझसे, don't misbehave with me, behave like an anchor. आप एंकर की तरह बिहेव करिए, मुझसे बदतमीजी मत करिए, बिल्कुल बदतमीजी से लहजे से बात मत करिए, प्लीज तमीज से बात करिए।
मैडम प्लीज, मैडम प्लीज, शिष्टाचार के बारे में आप ना बोले कम से कम तो बेहतर है, कम से कम आप बोलिए।
आप शो कर लीजिए, अगर आप इतनी बदतमीजी से बोलना चाहते हैं, आप सुधांशु जी के साथ शो कर लीजिए, मुझे बदतमीजी बिल्कुल पसंद नहीं है और मुझे शिष्टाचार पे सर्टिफिकेट एक टेलीविजन एंकर से नहीं चाहिए।
मैंने कोई बदतमीजी नहीं की आपसे अभी तक, मैं छह बार एक सवाल पूछ रहा हूं, आप जवाब नहीं दे रही हैं उस सवाल का। और मुझे नाली का कीड़ा बोलने वाली एक पार्टी के प्रवक्ता से भी नहीं चाहिए।
नहीं नहीं, ऐसा है सौरभ जी, पहले तो आप थोड़ा सा मुझे अपोलोजाइज करिए, आप मेरे शिष्टाचार पर बदतमीजी मत सिखाइए मुझे।
मैंने कोई बदतमीजी नहीं की है, मैंने कोई बदतमीजी नहीं की है, दर्शक देख रहे हैं, आप सवाल का जवाब नहीं देना चाहती।
आप मुझे यहां पर बैठकर मत बताइए शिष्टाचार की बातें। आपको करना है आप एक तरफा शो कर लीजिए, आप मुझसे बदतमीजी करेंगे मैं बिल्कुल बर्दाश्त नहीं करूंगी।
rahul gandhi ने अमेरिका और यूरोप का नाम क्यों लिया?
नहीं, बिल्कुल क्यों नहीं लेंगे, क्यों नहीं लेंगे?
यस, आप बोलिए।
उन्होंने यही तो कहा कि जो डेमोक्रेटिक डिफेंडर्स हैं वो क्यों ओब्लिवियस है जब देश में डेमोक्रेसी खत्म हो रही है।
वो कौन से डिफेंडर्स हैं?
इसमें वो क्या कह रहे हैं कि आप हस्तक्षेप करिए।
वो भारत के लोकतंत्र को बचाएंगे?
अंग्रेजी भाषा का कौन सा समझ में नहीं आ रहा है किसी को?
अमेरिका, अमेरिका आकर के भारत के लोकतंत्र को बचाएगा?
आप मुझे यहां बैठ कर पाठ पढ़ा रहे हो और आप मुझे यहां बैठ के शिष्टाचार पर सर्टिफिकेट देंगे, ये आपका धर्म है।
और आप कह रही हैं कि इसमें कौन सी रॉकेट साइंस है?
और क्या ये क्या रॉकेट साइंस नहीं है कि देश में लोकतंत्र पूरी तरह से क्षीण हो चुका है?
और अमेरिका आके बचाएगा?
आप यहाँ पे बैठ के मुझे पाठ पढ़ाइएगा और मुझे शिष्टाचार पर सर्टिफिकेट दीजिएगा ऑपोजिशन लीडर होने के नाते, और मैं आपकी बात सुनूंगी।
आप भी नहीं पढ़ा सकती हैं। अमेरिका बचाएगा हमें? अमेरिका भारत का लोकतंत्र बचाएगा?
क्या बात करते हैं आप? ये ये आप ये दिखा रहे हैं आप लोकतंत्र की असलियत।
अमेरिका भारत का लोकतंत्र बचाएगा? अरे अमेरिका बचाएगा भारत का लोकतंत्र मैडम?
अरे लोकतंत्र बचाना आपका काम है, आप कहां अपना काम कर पा रहे हैं?
चलिए, मैं तो जो कर रहा हूं या नहीं कर रहा हूं छोड़ दीजिए।
करिए महंगाई पर और बेरोजगारी पर एक शो, करिए चीन पर एक शो, पूछिए।
मुझसे उम्मीद नहीं थी rahul gandhi को, तो अमेरिका से उम्मीद है उन्हें। अब, अब अमेरिका से उम्मीद है।
Saurabh Sharma, rahul gandhi इस देश के चुने हुए सांसद हैं, चार बार के देश की प्रमुख विपक्षी पार्टी के नेता हैं।
हम्म हम्म
जब आप ये बेहुदा बात बोलते हैं तो मुझे थोड़ी शर्म आती है आप पर कि आप लोकतांत्रिक नेता, चुने हुए नेता का जब असम्मान करते हैं तो आप सिर्फ उसका नहीं, आप उसका नहीं, आप जनता का सम्मान कर रहे हैं जिन्होंने उनको चुना है।
आप अपने शब्दों को थोड़ी लगाम दीजिए मैडम। अच्छा सुनिए, सुनिए, वो चुने हुए नेता होंगे तो मैं आपका जर खरीद गुलाम नहीं हूं कि आप मुझे कुछ भी कह देंगे, बेहुदा शब्द और कुछ भी।
थोड़ा तमीज से, थोड़ा तमीज से आप भी बोलिए।
ये कोई तरीका नहीं है बात करने का आपका। क्या तरीका है ये बात करने का?
शिष्टाचार की बात करती हैं आप।
थोड़ा तमीज से आप बोलिए, आप बदतमीजी करना चाहते हैं करिए, आपके साथ शो करने में मैं जीरो इंटरेस्ट है अगर आप ये बदतमीजी करने के लिए आप बैठे हैं।
मैं कोई बदतमीजी नहीं की आपसे, बड़े ही बड़े ही सभ्य शब्दों में कई बार आपसे एक सवाल पूछा, आप पर्सनल हुई, उसके बाद आपने निजी टिप्पणियां करना शुरू किया और कुछ नहीं।
आप बदतमीजी करना चाहते हैं, आप व्यक्तिगत होना चाहते हैं, आप मेरे नेता के ऊपर गलत आक्षेप लगा।
मैंने कोई बदतमीजी नहीं किया, दुनिया देख रही है मैडम आपको। ऑल राइट सुधांशु जी।